चलिए आगे बढ़ते हैं और रुख करते हैं कुछ सियासी खबरों का। तो दमोह में उपचुनाव होने वाला है और आज चुनाव प्रचार थम जाएगा। मध्य प्रदेश के कई दिग्गज दमोह दौरे पर हैं। बीजेपी ने बूथ स्तर पर ताकत झोंकी है। एक तरह से कहा जाए दोनों ही पार्टियों ने अपनी पूरी ताकत लगा दी है और 17 अप्रैल को मतदान होना है। उससे पहले आज चुनाव प्रचार का आखिरी दिन है। आज शाम पांच बजे चुनाव प्रचार खत्म हो जाएगा। ऐसे में दोनों ही पार्टी के दिग्गज नेता दमोह दौरे पर हैं। आपको बता दें, कल कमलनाथ ने एक मेगा रोड शो किया था और कांग्रेस प्रत्याशी अजय टंडन के पक्ष में वोट की मांग की थी और ज्योतिरादित्य सिंधिया भी दमोह में मौजूद हैं, दमोह दौरे पर हैं। कल उन्होंने जो रोड शो था उसको स्थगित कर दिया था। कोरोना के चलते उन्होंने रोड शो स्थगित किया, लेकिन पूरी ताकत झोंक रही हैं दोनों ही पार्टियां। तो इस खबर पर हमारे साथ हमारे संवाददाता जुगल किशोर शर्मा दमोह से लाइव जुड़ गए हैं। जुगल, आपसे जानना चाहेंगे, आज आखिरी दिन है प्रचार का, आज शाम को प्रचार थम जाएगा। ऐसे में दोनों ही पार्टियों के दिग्गज नेता दमोह में मौजूद हैं, क्या कुछ हलचल देखने को मिल रही है, क्योंकि जल्द ही चुनाव होने वाले हैं?
जी हाँ, देखिए, अब आज हम कह सकते हैं प्रचार थम जाएगा और सभी जो दिग्गज यहाँ मौजूद हैं और कभी काफ़ी लंबे समय से यहाँ मौजूद हैं, बीजेपी के पक्ष में प्रचार कर रहे हैं, कांग्रेस के पक्ष में प्रचार कर रहे हैं। अगर बीजेपी से हम बात करें तो बीजेपी के स्टेट प्रेसिडेंट विष्णुदत्त शर्मा लगातार यहाँ दौरे पर रहे। इसके अलावा प्रहलाद पटेल लगातार यहाँ दौरे पर रहे। करीब छः मंत्री जो हैं वो यहाँ कमान संभाले हुए हैं। भूपेंद्र सिंह उनको प्रभारी बनाया गया है। इसके अलावा गोपाल भार्गव भी यहाँ मौजूद रहे। तो ये तमाम नेता और मंत्री जो है अब यहाँ से विदाई ले लेंगे, क्योंकि पाँच बजे नियम ये है चुनाव आयोग का कि कोई भी भारी व्यक्ति प्रचार खत्म होने के बाद उस विधानसभा क्षेत्र में नहीं रह सकता जो उस विधानसभा क्षेत्र का नागरिक ना हो। तो ये सभी लोग आज शाम पाँच बजे से पहले दमोह छोड़ देंगे। इसके अलावा कांग्रेस की तरफ से हम बात करें तो कमलनाथ का रोड शो आपने देखा ही था, कमलनाथ का रोड शो हुआ है। इसके अलावा जयवर्धन सिंह हो या अरुण यादव हो, तमाम जो कांग्रेस के दिग्गज नेता हैं वो भी यहाँ मोर्चा संभाले हुए थे, लेकिन अब वो भी यहाँ से रवाना हो जाएंगे। तो कुल मिला के अब जो प्रचार के जो गति रहेगी या प्रचार का जो तरीका रहेगा वो डोर टू डोर होगा और प्रत्याशी या उनके परिजन परिवार वाले ही अब प्रचार प्रसार कर पाएंगे। बाकी भारी नेता कोई भी अब दमोह में नहीं रह पाएगा। अगर हम अजय टंडन की बात करें तो अजय टंडन अभी अस्वस्थ हैं और उनका स्वस्थ होने के चलते उनकी बेटी जो है वो प्रचार का जिम्मा संभाल रही है। अब डोर टू डोर प्रचार होना है, जनसंपर्क होना है, तो निश्चित रूप से ये आखिरी वक्त है प्रत्याशियों के लिए जो अपनी पूरी ताकत लगा सकते हैं और एक एक घर में जाकर संपर्क कर वो अपने पक्ष में मतदान की अपील कर सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें प्रचार थमने की, तो उसके बाद से अब आज शाम पाँच बजे से जिला प्रशासन और पुलिस मुस्तैदी से जुट जाएगी, क्योंकि अब पूरी जिम्मेदारी उनके ऊपर है। मतदान ज़्यादा से ज़्यादा हो, ये भी एक बड़ी चुनौती है, क्योंकि कोरोना काल चल रहा है और कोरोना की जो खबरें अन्य जिलों से जो यहाँ पहुँच रही हैं दमोह में बेहद डराती हैं और इस ऐसे में मतदान का प्रतिशत बढ़ाए रखना एक बड़ी चुनौती होगी। मतदान का प्रतिशत बढ़ा रहे, लोग डरे ना, लोग मतदान का प्रयोग करें, ये निश्चित रूप से एक बड़ी चुनौती होगी, क्योंकि कोरोना काल में इस वक्त जिस तरीके की खबरें सामने आ रही हैं उसके बाद से आम मतदाता भी डरा हुआ है। लेकिन प्रशासन ने एक समुचित व्यवस्था की है, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए मतदान कराने की। पूरा जो मतदान केंद्र बनेगा वो पूरा सैनिटाइज रहेगा, जो भी मतदान कर्मी होगा उसको पूरी सुरक्षा के साथ वहाँ पे तैनात किया जाएगा। तो तमाम व्यवस्थाएं प्रशासन ने की है कि कोरोना से बचा जा सके, लेकिन फिर भी एक कोरोना का डर है, इसलिए मतदान ज़्यादा से ज़्यादा हो ये भी एक बड़ी चुनौती होगी। शिवांगी।
बिल्कुल जुगल, चुनौतियां तो बहुत सारी होंगी, लेकिन देखना होगा कि 2 मई को किसका परचम लहराता है दमोह विधानसभा में। तो एक तरह से कहा जाए कि अब आखिरी समय है, आज शाम 5 बजे चुनावी प्रचार थम जाएगा। ऐसे में दोनों ही पार्टियों ने अपनी ताकत झोंक रखी है। एक तरह से कहा जाए सभी दिग्गज नेता दमोह में मौजूद हैं और आज चुनाव प्रचार किया जाएगा। 17 अप्रैल को मतदान होगा और फिर देखने को मिलेगा कि 2 मई को किसके हिस्से जीत आती है।